गल्ती से भी ना लगाएं घर में ऐसी तस्वीरें नहीं तो हमेशा रहेंगे परिशान घर को सजाने सवारने की जुगत में अक्सर हम वास्तूपा ध्यान नहीं रख पाते हर गर एक आहानी कहता है घर की साथ सजावरक रकाव के तरीके से घर में रहने वाले लोगों का व्यक्ते तो जलगता है यदि कभी गौर करें तो घर का हर कोना इसके एक-एक सदस्य की जीवन शैली को बयांग करता है हम अपने घर को सजाने सवारने के लिए अलग-अलग तरीके अपनाते हैं मसलन कमरे को अलग लोग देने के लिए हम फरनीचर को अलग-अलग दिशा में रखते हैं कभी परदे बदलते हैं तो कभी घर की दीवारों को कई तरह की मनमूहक तस्वीरों से सजाते हैं घर को सजाने सवारने की इस जुगत में अक्सर हम वास्तू का ध्यान नहीं रख पाते। इस कारण जाने में ही हमारे घर में नकारात्मक्ता प्रवेश कर जाती है जो कि हमारे जीवन पर काफी प्रतिकूल प्रभाव डालती है। अगर हम बात करें तस्वीरों की तो यह जहां दीवारों को आकरशक बनाती हैं और वहीं आपकी रचनात्मक्ता को भी प्रवेशित करती हैं लेकिन यदि वास्तू के मुताबीक यह सही नहीं हैं तो यह घर में नकारात्मकूर्जा के आगमन का कारण भी बन सकती हैं। आए आज हम आपको बताते हैं क्योंकि वास्तू के हिसाब से आपको किन तस्वीरों को अपने घर में लगाने से परहेश्ट करना चाहिए ताकि मुर्जायन आपके जीवन की बगिया। अपने आशियाने को कभी भी पानी के बेहते जरने की तस्वीर से सजाने की भूलना करें। घर का माहौल का लहपूर्ण होता है और परिवार के सदस्यों में लड़ाई जगड़े होते रहते हैं जिस कारण घर में हम समय तनाव व्यापत रहता है और खुशाली मानों घर का रास्ता ही भूल जाती है। नन्हें बच्चे भला किसे नहीं अच्छे लगते। उनका खिलकलाना और रोना दोनों ही लोगों को आकरशित करता है। कई लोग अपने घर में मासूम बच्चों की तस्वीरें भी लगाते हैं। खिलकलाते हुए बच्चे की तस्वीर जहां घर में खुशाली का प्रतीक मानी जाती है तो वहीं आसू बहाते हुए बच्चे की तस्वीर घर में बुरे भागय के आगमन का कारण बनती है। इस परिवार के सदस्यों में प्रेम भावना ही घर को जीवन्त बनाती है। लिहाजा घर का माहौल तनाव पून हो सकता है।